हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Easy Civil Engineering YouTube channel में। तो दोस्तों आज हम SOIL MECHANICS में एक, एक और नेक्स्ट चैप्टर के साथ में आप तो हमारा नेक्स्ट चैप्टर क्या है, soil structure and fibres. Soil structure and fibres. तो सबसे पहले हमारे सामने एक वर्ड आता है SOIL STRUCTURE. तो भाई SOIL का STRUCTURE क्या होता है, SOIL STRUCTURE का मतलब क्या होता है। तो सबसे पहले जैसे कि SOIL STRUCTURE को हम एक सिंपल सी डेफिनेशन में कन्वर्ट करें तो जो SOIL के पार्टिकल्स होते हैं, SOIL पार्टिकल्स, उनका अरेंजमेंट कैसे होगा, किस वे में उनका अरेंजमेंट होता है, उस अरेंजमेंट को हम क्या बोल देते हैं, SOIL STRUCTURE. तो इसकी सिंपल सी डेफिनेशन क्या हो जाती है, arrangement of, arrangement of soil particles, ठीक, इज नोन एज, जैसे कि इसको कंप्लीट लिखे, is known as soil structure, ठीक। तो अब नेक्स्ट क्वेश्चन ये आता है कि भाई कौन-कौन से किस किस टाइप के STRUCTURE होते हैं, कौन-कौन से SOIL के अरेंजमेंट्स होते हैं। तो सबसे पहले अपने पास कौन सा आता है, single grained structure. Single grained structure क्या होता है भाई, तो हमारे पास सिंगल ग्रेन्ड STRUCTURE का मतलब this type of structure, this type of structure is found in कौन सा, कोर्स ग्रेन्ड SOIL में हमेशा ही पाया जाता है। ये only found in coarse grained soil, ठीक है। अब कोर्स ग्रेन्ड SOIL की कुछ तो साइज होगी, तो हमेशा size greater than 0.02 M M always, इसी में ही ये मिलेगा। तो इस साइज की जो भी SOIL होगी वो उसको हम कोर्स ग्रेन्ड SOIL बोलते हैं। अब ये जो साइज है 0.02 एम एम, इस एम एम से ज़्यादा हमेशा SOIL के अगर जो पार्टिकल्स की साइज है तो उसमें कौन सी STRUCTURE पाई जाएगी, single grain structure. Single grain structure पाने के बाद में अब इसमें एक और कंडीशन होती है, जैसे एक तो gravitational force, gravitational force and एक और होता है सरफेस, सरफेस इलेक्ट्रिक फोर्स।
तो अगर पार्टिकल की साइज 0.02 mm से ज़्यादा है तो इसका मतलब उसमें का वेट भी ज़्यादा होगा। वेट ज़्यादा होगा तो ग्रेविटेशनल फोर्स उस पर ज़्यादा एक्ट करेगा, ताकि surface electric force, surface electric force उस पर प्रीडोमिनेंट नहीं होगा जितना कि ग्रेविटेशनल फोर्स ज़्यादा होता है। तो इसकी कंडीशन ये होता है, ठीक है, सरफेस इलेक्ट्रिक फोर्स। ठीक है दोस्तों, अब इसकी साइज कैसी होती है, इसका STRUCTURE कैसा होता है, तो STRUCTURE हम देखते हैं। जैसे कि कोई भी SOIL, ये SOIL पार्टिकल्स है, ये है, ये है, ये है, ये है, ये SOIL पार्टिकल्स है, ये तो हो गया, इसमें कई सारे गैप्स है, कई सारे वॉइड्स है, तो ये तो हो गया हमारे पास लूज सैंपल। और अगर ये ही कॉम्पैक्टेड फॉर्म में हो हमारे पास इस तरीके से, तो ये कौन सा हो जाएगा हमारे पास, डेंस। ठीक है, नेक्स्ट अपने पास कौन सा आता है, second one is honeycomb, H O N E Y, honeycomb structure. Honeycomb structure कौन सा होता है भाई, तो जैसे HONEYCOMB STRUCTURE का इसमें ये ओनली फाउंड इन जिसकी साइज 0.02 mm टू 0.0002 mm हो, इसके बीच में जिसकी साइज लाई करेगी उसमें HONEYCOMB STRUCTURE फाइंड आउट होगा। अब HONEYCOMB STRUCTURE में कौन-कौन से फोर्सेज होते हैं, जैसे gravitational force, gravitational force equals to surface electric force, ये दोनों फोर्स HONEYCOMB STRUCTURE में इक्वल अमाउंट में प्रेजेंट होते हैं, क्योंकि इसका ना तो ज़्यादा वेट होता है ना ही कम वेट होता है, तो ग्रेविटेशनल फोर्स इलेक्ट्रिक फोर्स दोनों इक्वली अमाउंट में इन दोनों में HONEYCOMB STRUCTURE में एक्ट करता है। ठीक है, नेक्स्ट अगर, अगर कोई STRUCTURE है, STRUCTURE इज अनब्रोकन देन, तो हम जानते हैं अगर कोई STRUCTURE अनब्रोकन है तो लोड कैरिंग कैपेसिटी इंक्रीज होगी, load carrying capacity will be more, load carrying capacity will be more, और फिर परमेबिलिटी परमेबिलिटी भी ज़्यादा होगी। और अगर कोई STRUCTURE अनब्रोकन है तो इसका मतलब लोड कैरिंग कैपेसिटी उसकी ज़्यादा है, परमेबिलिटी भी उसकी ज़्यादा है। और अगर STRUCTURE ब्रोकन है, STRUCTURE अगर ब्रोकन है तो इसका मतलब उसकी लोड कैरिंग कैपेसिटी भी कम हो जाएगी और परमेबिलिटी भी उसकी रिड्यूस हो जाएगी। तो इसका STRUCTURE कैसा होता है HONEYCOMB STRUCTURE? तो जैसे कि ये कोई SOIL पार्टिकल्स है, वो इस तरीके से मिले हुए हैं, ये कोई SOIL पार्टिकल्स है, वो इस तरह से अगर मीट करते हैं तो उनको क्या बोल देंगे हम, HONEYCOMB STRUCTURE। ठीक है दोस्तों, अब ये कहीं से भी ऐड हो सकता है, लेकिन इस तरीके का अगर पार्टिकल्स ऐड है तो ये HONEYCOMB STRUCTURE होगा। तो थर्ड अपने पास कौन सा आएगा? थर्ड अपने पास आ जाएगा floculated and dispersed soil, SOIL STRUCTURE। ठीक है, तो सबसे पहले हम देखते हैं फ्लोकुलेटेड और डिस्पर्स SOIL STRUCTURE है तो ये कौन से साइज में मिलेगा? तो size less than 0.002 mm, अगर किसी भी पार्टिकल की साइज 0.0002 mm से कम है तो इसका मतलब उसकी साइज फ्लोकुलेटेड या फिर डिस्पर्स SOIL होती है। इसका मतलब ये ओनली फाइन क्ले में मिलता है, क्ले में भी नहीं, ओनली फाइन क्ले में। ठीक है, ठीक है दोस्तों, इसका मतलब ये ओनली फाइन क्ले में है। और इसमें अगर इसका लाइट वेट होता है, बहुत ही ज़्यादा कम वेट की होती है, बहुत ही ज़्यादा कम वेट की होगी तो इसमें surface electric force, surface electric force greater than होगा ग्रेविटी फोर्स। ठीक है, क्योंकि ग्रेविटी फोर्स तो ओनली वेट पे उसका सेल्फ वेट से लगता है और उसका सेल्फ वेट तो बिल्कुल ही नेग्लिजिबल है क्योंकि उसके साइज ही zero point triple zero two M M से कम है, तो इसका मतलब उसमें सरफेस इलेक्ट्रिक फोर्स ज़्यादा होगा, ग्रेविटी फोर्स कम होगा। तो कम होने के कारण, और हाँ सर उसका साइज भी बहुत कम होगा, तो ये अलग-अलग आयन्स में कन्वर्ट हो जाता है, जैसे positive ion and negative ion. ठीक है, और जो लास्ट में जो रिजल्टिव, रिजल्टेंट आयन, रिजल्टेंट अट्रैक्शन होता है, जैसे कि अब सबसे पहले हम देखते हैं FLOCULATED STRUCTURE क्या होता है। इसमें दो है, फ्लोकुलेटेड और डिस्पर्स्ड। तो फ्लोकुलेटेड देखते हैं, फ्लोकुलेटेड में कौन सा है? फ्लोकुलेटेड में एक तो एज होता है पार्टिकल का और एक फेस होता है, एज और फेस। तो जैसे कि ये कोई सॉइल पार्टिकल है, इसका, इसको तो हम एज बोलेंगे, वो फेस बोलेंगे और इसको हम एज बोलेंगे, ठीक है। अगर एज से एज या फिर फेस से एज मिल रहा है तो वो कौन सा होगा? फ्लोकुलेटेड पार्टिकल्स। ये ऐसे है, ये ऐसे हो सकता है, ये ऐसे हो सकता है, ये ऐसे हो सकता है, ये पार्टिकल्स ऐसे अगर मीट कर रहे हैं तो ये फ्लोकुलेटेड पार्टिकल्स होंगे। फ्लोकुलेटेड पार्टिकल्स की हमेशा कंप्रेसिबिलिटी ज़्यादा होगी, कंप्रेसिबिलिटी बहुत ज़्यादा होगी, परमेबिलिटी भी, परमेबिलिटी भी बहुत ज़्यादा होगी और इसकी साइज कैसी होगी? इस तरीके की इस साइज में वेरिएशन होगा। नेक्स्ट हमारे पास है डिस्पर्स्ड, डिस्पर्स STRUCTURE, ठीक है। तो DISPERSED STRUCTURE में अगर रिजल्टेंट फोर्स है, रिजल्टेंट फोर्स इक्वल्स टू, अगर वो रिपल्सिव है तो DISPERSED STRUCTURE उसमें आएगा। DISPERSED STRUCTURE में क्या होता है, जो क्ले की प्लेटलेट्स है वो अलाइंड होती है, align platelets, clay platelets are face to face होता है उसका orientation, face to face orientation होता है। अब इसमें परमेबिलिटी, परमेबिलिटी होगी और कंप्रेसिबिलिटी दोनों ही बहुत ज़्यादा होगी। बहुत ज़्यादा होने के कारण ये बहुत ही ज़्यादा, मतलब बहुत ही ज़्यादा यूजफुल है। अब जैसे कि इसका अगर एग्जांपल हम लें तो मैराइन क्ले जो होती है, मैराइन क्ले FLOCULATED STRUCTURE होती है और जो लेकेस्ट्राइन क्ले होती है उसकी DISPERSED STRUCTURE होती है, ठीक है। मैराइन क्ले की तो FLOCULATED STRUCTURE होती है और लेकोस्ट्राइन क्ले की DISPERSED STRUCTURE होती है। मैराइन क्ले जो सी वाटर में, सी जो समुद्र में पाई जाती है, सी सोर्स में जो क्ले पाई जाती है, उसकी STRUCTURE कौन सी होती है? फ्लोकुलेटेड। और जो लेकेस्ट्राइन मतलब लेक के बेड में जो या फिर बॉटम ऑफ द लेक में जो क्ले मिलती है लेकेस्ट्राइन उसको बोलते हैं, उसकी STRUCTURE कौन सी होती है? DISPERSED STRUCTURE। अब कुछ कंपोजिट, कंपोजिट STRUCTURE भी होती है, कंपोजिट कंपोजिट STRUCTURE, ठीक है। तो कंपोजिट STRUCTURE में पहला जो होता है वो कोहेजिव मैट्रिक्स STRUCTURE। तो कोहेजिव मैट्रिक्स STRUCTURE में क्या होता है, जो प्रोपोर्शन होता है कोर्स का, कोर्स ग्रेन का, वो ज़्यादा होता है, वो सॉरी कम होता है, माफ़ कीजिएगा, कम होता है फाइन ग्रेन से, ठीक है। तो कोर्स ग्रेन का अगर कंपेयर वो पोर्शन ज़्यादा है फाइन ग्रेन से तो इसका STRUCTURE कैसे बन जाएगा, जैसे कि ये फाइन ग्रेन है बहुत सारी, तो इसमें कहीं कहीं कोर्स ग्रेन SOIL पार्टिकल्स, तो ये हो गया कोहेजिव, ठीक है। नेक्स्ट हम देखते हैं, नेक्स्ट हमारे पास कौन सा है, coarse grained, coarse grained SOIL skeleton, ठीक है। तो इसमें क्या हो जाता है, जो कोर्स ग्रेन्ड है वो ज़्यादा हो जाता है फाइन ग्रेन से, ठीक है दोस्तों। तो इसका मतलब ये जो इसमें बड़ी-बड़ी SOIL पार्टिकल्स होंगे, इनके बीच-बीच में small small SOIL particles present होंगे, लेकिन कम अमाउंट में SOIL पार्टिकल्स प्रेजेंट होंगे, छोटे वाले। तो इसका मतलब इसको क्या बोल देंगे हम, कोर्स ग्रेन्ड SOIL स्केलेटन। तो ये था दोस्तों आज का हमारा टॉपिक जो कि SOIL STRUCTURE को लेकर था। तो कौन-कौन सी STRUCTURE होती है वो हमने देखा, और कुछ कंपोजिट STRUCTURE भी होती है, cohesive matrix STRUCTURE and coarse grained SOIL skeleton. तो आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ LIKE कीजिएगा, SHARE कीजिएगा और हमारे चैनल को ज़रूर SUBSCRIBE कर लीजिएगा ताकि आपको आने वाली वीडियोज़ की हर बार नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलती रहे। तो तब तक के लिए दोस्तों, have a nice day and thank you so much. Thank you for watching. Have.